जय हिंद। आत्मा ही नहीं रोती है, दिल भी रोता है जब ऐसा महापुरुष, ऐसे वीर सपूत जो भारत माता की रक्षा और सेवा में लगे हुए हैं, जब वो दुनिया छोड़कर अचानक से चले जाते हैं, बहुत दुख होता है। रावत जी के 43 इयर्स के डिफेंस करियर में उनके साथ ये पहला हेलीकॉप्टर हादसा नहीं था। उन्होंने कई बार मौत को मात दी है। ऐसे ही एक हादसे के बाद उन्होंने अपने सीनियर से बोला था, मैं पहाड़ी आदमी हूँ, मरने वाला नहीं हूँ। जनरल रावत जी भारत के पहले रक्षा प्रमुख थे और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे। इससे पहले वो भारतीय थल सेना के प्रमुख के रूप में कार्यरत थे। आज वो हमारे बीच में नहीं है, पर उनके द्वारा बोली गई पंक्तियाँ हमारे देश के युवाओं को हमेशा प्रेरणा देती रहेंगी। और यह उनका हम हमें छोड़ के ऐसे अचानक से चला जाना हमारे देशवासियों के लिए और हमारे लिए एक बहुत बड़ी क्षति है। उनके द्वारा ऐसी कई सारी पंक्तियाँ हैं जो प्रसिद्ध हो गई, जैसे खामोशी से बनाते रहो पहचान अपनी, हवा खुद तुम्हारा तराना गाएगी। उन्होंने बोला था जंग का एक ही उसूल है, वो है जीत। और वो इंसानियत को सपोर्ट करते थे और वो युद्ध नहीं चाहते थे, लेकिन उस टाइम पे उन्होंने एक बार बोला था कि पहली गोली हमारी नहीं होगी, पर उसके बाद हम गोलियों की गिनती भी नहीं करेंगे। आप लोगों ने देखा होगा एक बार कश्मीरी नागरिक को जीप पर बांधकर ढाल के तौर पर यूज़ किया गया था, जीप पे बांधकर, तो वो फ़ोटो बहुत वायरल हुआ था और लोगों ने आर्मी के ऊपर बहुत ज़्यादा सवाल जवाब किए थे और उनके ऊपर बहुत प्रश्न चिन्ह उठाए थे। तब उन्होंने कहा था ये एक छद्म युद्ध है और छद्म युद्ध हमेशा गंदा होता है और इसे गंदे तरीके से ही लड़ा जाता है। वो मेक इन इंडिया के बहुत सपोर्टर थे, बहुत बड़े। उन्होंने एक बार कोट की थी कुछ लाइनें, we are determined to innovate and indigenize, we are determined to fight Indian wars with Indian solutions. जय हिंद, जय भारत।